Hey what's up guys, I'm Anuj and welcome to our D S A one course. और आज की वीडियो में बात करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, binary search के ऊपर। ये वाला क्वेश्चन काफी बार इंटरव्यूज के अंदर पूछा जा चुका है, तो आज इसको बहुत ही अच्छे समझने वाले हैं। क्वेश्चन है find an element in a sorted and rotated array. मतलब आपको एक एरे दे रखा है, सॉर्टेड भी है और साथ में रोटेटेड भी है। यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे आप यहाँ पर अगर देखोगे तो ये एरे सॉर्टेड होता, ये आप देख रहे हो forty, fifty, ninety, hundred, one hundred ten, फिर वन ट्वेंटी, वन थर्टी, ये बाद में लिखे मैंने। तो यहाँ पे हुआ क्या, ये वाला एरे जो सॉर्टेड था इसको टू टाइम्स हमने रोटेट कर दिया। तो हो सकता है क्वेश्चन में टू टाइम्स रोटेटेड हो, फोर टाइम्स रोटेटेड हो, जीरो टाइम्स रोटेटेड हो, मतलब पूरा का पूरा एरे सॉर्टेड है। सारे के सारे केसेस यहाँ पर माने जाएंगे। सिमिलरली अगर आप यहाँ देखोगे तो ये वाला एरे भी सॉर्टेड होता, बस यहाँ पे फोर टाइम्स रोटेट हो चुका है। तो ये रोटेट हुआ है इस पोजीशन के पास, देख रहे हो twenty, thirty, forty, then fifty, sixty, ninety, one hundred. Similarly अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये वाला एरे भी आपका सॉर्टेड था, लेकिन इस पोजीशन पे ये रोटेट हो चुका है। तो या ये वाला एरिया आपका फाइव टाइम्स रोटेट हुआ है। तो इसे सोचते हैं कैसे करने वाले हैं। सबसे पहले तो इसके अंदर ब्रूट फोर्स लगाने वाले हैं हम, ठीक है। ब्रूट फोर्स मतलब सारे के सारे एलिमेंट एक बार ट्रेवर्स कर लो और जैसे आपको आपका एलिमेंट मिल जाता है आप उसकी पोजीशन रिटर्न कर दोगे, ठीक है। तो जैसे हमें यहाँ पे हंड्रेड ढूंढना है तो हंड्रेड हमें मिल गया इस पोजीशन पे, तो हमने ये वाली पोजीशन रिटर्न कर दी। ये था आपका ब्रूट फोर्स। इसके अंदर आपका big O of n time complexity जा रही है। हम इससे कम में भी इसे कर सकते हैं क्योंकि आपका जो एरे था वो सॉर्टेड था कभी ना कभी, राइट। तो उस चीज़ का हम फायदा उठा सकते हैं। हमें पता है binary search तब लगती है जब आपका एरे पूरा का पूरा सॉर्टेड हो और आपको लेफ्ट और राइट इंडेक्स पता हो उस सॉर्टेड एरे के बीच में। यहाँ पर आपको नहीं पता कि आपका यहाँ से यहाँ तक आपका एरे सॉर्टेड है कि नहीं है, राइट। ये आपकी लेफ्ट पोजीशन है, आपकी राइट पोजीशन है, लेकिन लेफ्ट टू राइट के बीच में आपका एरे सॉर्टेड नहीं है। तो यहाँ पर एक modified version of binary search लगेगा, ठीक है। इसीलिए एक ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन होता है इंटरव्यूअर्स का, क्योंकि इसके अंदर मॉडिफाइड binary search लग रहा होता है और मॉडिफाइड binary search यहाँ पर काफी लोग लड़खड़ा जाते हैं कई बार, इसीलिए ये काफी बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको आज ठीक से समझने वाले हैं, सोचो जरा कैसे करने वाले हैं, उसके बाद में बताता हूँ। तो binary search का बेसिक फंडा इसके अंदर क्या लगने वाला है वो ये, आपको आना है मिडल एलिमेंट पे, ठीक है। तो ये हमने मिडल एलिमेंट पे आए और इसके बाद हमें चेक करना है इस मिडल एलिमेंट से कि लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है या नहीं है। कैसे? अगर लेफ्ट वाला एलिमेंट जो सबसे पहले वाला एलिमेंट है वो वाला एलिमेंट इस वाले एलिमेंट से छोटा है तब तो लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, वरना लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, राइट। यहाँ पर आप जैसे देख सकते हो, आपको पता है ये वाला लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है हमारे मिडल एलिमेंट पे, और क्योंकि ये वाला एलिमेंट इस वाले एलिमेंट से छोटा है इसीलिए हमें पता है ये लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, राइट। यहाँ पर भी आप देखोगे इस वाले पार्ट के अंदर भी तो लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है क्योंकि ये वाला जो एलिमेंट है वो इस वाले एलिमेंट से छोटा है। तो हमें पता है मिडल एलिमेंट पर जाके हम पता लगा सकते हैं कि लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है या नहीं है। और एक और चीज, अगर लेफ्ट वाला पार्ट हमें पता चलता है सॉर्टेड नहीं है तो ये आप गारंटी कर सकते हो कि राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये वाला पार्ट आप देख रहे हो ninety to one hundred ten, ये वाला पार्ट आपको पता है सॉर्टेड है क्योंकि लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, क्योंकि Rotated array है ना, ठीक है, Rotated array है। तो अगर लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है तो पक्का पक्की बात है राइट वाला पार्ट सॉर्टेड होगा, ठीक है। जरा सोच के देखो कैसे मैं ये बोल रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। तो हमें पता चल चुका है कि इसके अंदर binary search हम लगा सकते हैं क्योंकि हमें पता चल रहा है कि लेफ्ट वाला पार्ट या राइट वाला पार्ट दोनों में से कोई ना कोई पार्ट सॉर्टेड हमें मिल रहा है। अच्छा एक और चीज, अगर हमें पता है हमारा लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है और हमारा एलिमेंट इस लेफ्ट वाले पार्ट के अंदर हो सकता है, तब हम लेफ्ट वाले पार्ट के अंदर जाएंगे और राइट वाले पार्ट को डिस्कार्ड कर देंगे। मैं क्या कह रहा हूँ, सपोज करो ये वाला आपका एरिया, इसके अंदर हमें पता है लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है फिफ्टी टू हंड्रेड, और जो हमें एलिमेंट फाइंड करना है जो की है हमारी वो सपोज करो है सिक्सटी, अब हमें चेक करना है कि हमारी जो ये सिक्सटी है वो इस लेफ्ट पार्ट में प्रेजेंट है भी। उसको चेक करने के क्या करेंगे, हम यहाँ से यहाँ तक चेक कर लेंगे कि क्या हमारा एलिमेंट जो है वो इस रेंज में लाई करता है। तो आप देखोगे हाँ सिक्सटी जो है वो फिफ्टी से बड़ा है और नाइन्टी से छोटा है। इसका मतलब जो सिक्सटी है वो होगा तो इस पार्ट के अंदर होगा, इस पार्ट में तो नहीं होगा। ये बात समझ में आ रही है। सिमिलरली इस वाले एग्जाम्पल के लिए देखते हैं। तो अगर यहाँ पर हमने सपोज करो की ले ली फाइव, ठीक है, मैंने यहाँ पर की ले ली फाइव। तो अब हम क्या करेंगे, पहले तो हम आएंगे चेक करेंगे इस मिडल वाले एलिमेंट से क्या लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो हमें पता चलेगा हाँ लेफ्ट वाला पार्ट जो है वो सॉर्टेड है, क्योंकि twenty is less than fifty, इसका मतलब लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। और हम चेक करेंगे कि जो हमारी की है वो इस लेफ्ट पार्ट के अंदर लाई करती है कि नहीं करती। तो उसके लिए चेक करेंगे क्या ये जो की वाला एलिमेंट है वो ट्वेंटी से बड़ा और फोर्टी से छोटा है, तो ऐसा नहीं है, राइट। तो इसका मतलब जो हमारा एलिमेंट है वो लेफ्ट कहीं प्रेजेंट नहीं होगा, तो हम पूरा का पूरा लेफ्ट साइड डिस्कार्ड कर देंगे और राइट साइड में सेम रिकर्सिव फंक्शन दोबारा से कॉल कर देंगे। तो यहीं पे वो binary search वाला लॉजिक आ जाता है। सिमिलरली जरा इस वाले एग्जांपल के लिए देख लेते हैं। यहाँ पर हमें पता है हमारा लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है। हमारी जो एलिमेंट फाइंड करना है वो हंड्रेड है। तो हम पहले आए लेफ्ट साइड, हमने चेक किया हाँ लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, तो लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं तो हम राइट वाले, हमें पता है राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो हम चेक कर लेंगे कि हमें जो की फाइंड करनी है क्या वो राइट वाले पार्ट में एग्जिस्ट करती है। मतलब जो की है हमारी वो नाइन्टी से बड़ी और वन हंड्रेड टेन से छोटी है, तो हाँ ऐसा है। अगर ऐसा है तो इस पार्ट के लिए कॉल कर दो और इस वाले पार्ट को पूरा का पूरा डिस्कार्ड कर देंगे हम, ठीक है। तो हर बार देख रहे हो, हर बार हम या तो लेफ्ट पार्ट या फिर राइट पार्ट पूरा का पूरा डिस्कार्ड करते आ रहे हैं। तो उसको मैं जरा एक बार कोड करने वाला हूँ, ठीक है। आप भी सोचो कैसे कोड होने वाला है, और कोड से आपको पूरा का पूरा ये अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम ट्राई रन करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसे पूरा का पूरा कोड कर दिया है। आ, इसको मैंने इटरेटिव तरीके से किया, आप चाहो तो रिकर्सिव तरीके से खुद कर सकते हो ट्राई, ठीक है। तो मैंने क्या किया, आपको एक एरे मिला है और आपको एक की मिली है, आपको इस की की इंडेक्स फाइंड करनी है, रिटर्न करना है इंटीजर वैल्यू। तो लो है जीरो, हाई है हमारा ए डॉट लेंथ माइनस वन, ठीक है। तो जीरो से लेकर एन माइनस वन तक हो जाएगा आपका। उसके बाद while low is less than equals to high, तब तक हमें पूरा का पूरा चलना है, ठीक है। तो इस एग्जांपल में हम रन करते चलते हैं, जो मैंने आपको पहले बताया था ना, सारे सारे वही स्टेप यहाँ पर भी लगाने वाले हैं। सबसे पहले तो चेक करेंगे ये नॉर्मल binary search चल रहा है आपका, ठीक है। तो इतना पार्ट तो आपका नॉर्मल binary search है, राइट, ये तो हमें याद होगा, ठीक है। इतना पार्ट हमारा नॉर्मल binary search होता है। उसमें होता क्या है, पहले मिड एलिमेंट फाइंड करते हैं, मिड एलिमेंट होता है low plus high by two, then अगर मिडल एलिमेंट ही की के बराबर है तब हम रिटर्न कर देते हैं उसी मिड पोर्शन को। अब हमारा थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाएगा नीचे। अब नीचे मॉडिफाई कैसे हो रहा है, पहले हम चेक करेंगे लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। अगर ये वाली कंडीशन ट्रू है तो हम कह सकते हैं लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। अगर ये वाली कंडीशन ट्रू नहीं है, मतलब एल्स है, तो हम कह सकते हैं राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है, ठीक है। ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है कि अगर A of low is less than A of mid, right, तो सबसे पहले मिड फाइंड करते हैं यहाँ पे zero one two three four five six, ठीक है। तो मिड एलिमेंट होगा हमारा zero plus six by two which is three, ठीक है। तो मिड एलिमेंट होगा थ्री, हम यहाँ पर आए। उसके बाद हम चेक करेंगे A of low is less than A of mid, तो हाँ twenty is less than fifty, right. तो इसका मतलब हम कह सकते हैं लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है और हमें दिख भी रहा है हमारा लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। अब हम चेक करेंगे क्या हमारी जो की है वो इस लेफ्ट वाले पार्ट में प्रेजेंट है, तो उसके लिए क्या कर रहे हैं, If key is greater than a of low, right, अगर की इस ट्वेंटी से बड़ी है और साथ में की उस मिड से छोटी है, तो देख लो की ट्वेंटी से ही बड़ी नहीं है, तो इस वाले से तो हम बाहर निकल जाएंगे, हम जाएंगे एल्स के अंदर, हम बोल देंगे low equals to mid plus one. तो इससे हुआ क्या, हम कह सकते हैं कि अगर की इस एलिमेंट में प्रेजेंट नहीं है, इस रेंज में प्रेजेंट नहीं है, तो इसका मतलब ये रेंज पूरी की पूरी हम डिस्कार्ड कर सकते हैं और अगली वाली binary search के अंदर हमारा जो लो होगा वो हो जाएगा मिड प्लस वन, ठीक है। तो अब हमारा यहाँ से लेकर यहाँ तक binary search हो जाएगा। तो हमने लेफ्ट वाला पार्ट पूरा डिस्कार्ड कर दिया। तो मैंने वही किया, यहाँ पे low equals to mid plus one हो गया। तो पहले था लो आपका जीरो, राइट, पहले था आपका लो जीरो और हाई था हमारा सिक्स, जिससे मिड आया था थ्री। अब हमारा लो हो जाएगा mid plus one, mid plus one हो जाएगा फोर। अब हम फोर से लेकर सिक्स तक के बीच में फाइंड करने का ट्राई करेंगे। तो इस लूप के अंदर दोबारा से जाएंगे, low is less than equal to high, हाँ फोर is less than six, तो मिड निकालेंगे, मिड होगा six plus four by two which is five, ठीक है। तो ये मिड आ गया। अब हम चेक करेंगे क्या मिडल एलिमेंट ही की के बराबर है, तो हाँ मिडल एलिमेंट हमें मिल गया, तो यहीं से हम रिटर्न कर देंगे, ठीक है, फाइव पोजीशन हम रिटर्न कर देंगे। सपोज करो फाइव नहीं ढूंढना था आपको, टेन ढूंढना था मान लो, ठीक है, थोड़ा सा इसको और आगे लेके जाते हैं। सपोज करो आपको टेन फाइंड करना था, तो हमें मिडल एलिमेंट पे आ, हमारा एलिमेंट नहीं मिला, ठीक है, ये फाइव है जबकि ये टेन है। तो हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे क्या a of low is less than a of mid, तो लो ये है और मिड ये है, राइट। तो a of low is not less than a of mid, इसका मतलब लेफ्ट वाला पार्ट आपका सॉर्टेड नहीं है। तो लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, इसका मतलब पक्की गारंटी कि राइट वाला पार्ट आपका सॉर्टेड होगा। तो राइट वाला पार्ट आप देख भी रहे हो सॉर्टेड है फाइव टेन, राइट। तो इस वाले के अंदर आ जाएंगे। अब हम चेक करेंगे कि क्या key is greater than a of mid and key is less than a of high, मतलब क्या ये जो हमें एलिमेंट ढूंढना है टेन, वो इस रेंज में लाई कर रहा है, तो आप देखोगे हाँ इस रेंज में वो लाई कर रहा है, right. Key is greater than a of mid and key is less than a of high, less than equal to आएगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि हाई के बराबर भी हो सकता है हमारा ये वाला केस यहाँ पर, वरना मिस होता। यहाँ पर भी इक्वल टू आएगा, यहाँ पर भी इक्वल टू आएगा, लेकिन यहाँ पर लेस देन और ग्रेटर देन लिखा है मैंने क्योंकि मिड एलिमेंट के साथ तो हम पहले ही चेक कर ले रहे हैं। तो यहाँ पर हम इस रेंज में आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये वाली कंडीशन ट्रू होगी तो हो जाएगा low equals to mid plus one, तो लो हो जाएगा हमारा मिड प्लस वन, मिड है फाइव, मिड प्लस वन हो जाएगा सिक्स। अगेन यहाँ पर आएंगे, while low is less than equal to high, तो हाँ less than equal to high है, देख रहे हो सिक्स और सिक्स है दोनों, तो मिड आएगा six plus six by two which is six. और हम अगेन मिड एलिमेंट के साथ कंपेयर करेंगे, तो if a of mid is equal to a of key, तो ए ऑफ मिड है ये और ए ऑफ की है हमारी टेन, राइट। तो टेन हमें मिल चुका है और हम ये रिटर्न कर देंगे ये वाली पोजीशन। तो इस तरीके से ड्राई रन हो रहा है। एक आध और एग्जांपल लेके देख लेते हैं, क्योंकि हमें एज केसेस ठीक से मेंटेन करने आने चाहिए, राइट। तो एज केस ही मेंटेन करते हैं, तो ऐसा करते हैं थोड़े और एग्जांपल लेते हैं इसके अंदर। की जो है वो इस बार मान के लिए चलते हैं ट्वेंटी हमें फाइंड करना है इसके अंदर, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइंड करने का ट्राई करते हैं इसके अंदर, ट्वेंटी कैसे फाइंड होगा। अगेन वही लो जो होगा हमारा होगा जीरो, हाई होगा हमारा सिक्स, तो मिड आएगा हमारा थ्री, ठीक है, मिड आया हमारा थ्री। और हम चेक करेंगे लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, हाँ लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। और हम चेक करेंगे क्या ये वाला जो एलिमेंट है वो इस रेंज में प्रेजेंट है ट्वेंटी से फोर्टी के बीच में, तो हाँ ट्वेंटी से फोर्टी के बीच में वो वाला एलिमेंट प्रेजेंट है। तो हम राइट वाले पार्ट को पूरा का पूरा डिस्कार्ड कर देंगे और हम बोलेंगे जो हाई है वो हो जाएगा मिड माइनस वन, ठीक है। तो हाई हो जाएगा मिड माइनस वन, थ्री से हो जाएगा टू, ठीक है। तो हाई पहले सिक्स था, अब हो जाएगा टू। अब हमारी रेंज हो गई जीरो से लेकर टू। अब हम मिड निकालेंगे, मिड होगा zero plus two by two which is one, तो मिडल एलिमेंट आएगा ये वाला, ठीक है। हम चेक करेंगे मिडल एलिमेंट के बराबर है, तो मिडल एलिमेंट के बराबर नहीं है। हम चेक करेंगे लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो हाँ लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। और साथ ही साथ क्या ये वाला एलिमेंट इस लेफ्ट वाले रेंज में लाई करता है, तो हाँ रेंज में रेंज में लाई करता है। ऐसा है तो हम अगेन जो हमारा हाई होगा वो हो जाएगा मिड माइनस वन, तो हाई हो जाएगा one minus one which is zero. अब लेफ्ट भी जीरो है राइट भी जीरो है, हम चेक कर लेंगे इसके साथ, तो हमारी मिड भी आ जाएगी जीरो और मिडल एलिमेंट में ही हमारा एलिमेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम कर रही है। सपोज करो एक ऐसा एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करते हैं जो इस एरे के अंदर ही प्रेजेंट नहीं है। सपोज करो माइनस फाइव ढूंढने का ट्राई करता हूँ मैं, ठीक है। तो माइनस फाइव हमें पता है इस पूरे एरे के अंदर कहीं प्रेजेंट नहीं है, तो माइनस वन रिटर्न करना चाहिए क्योंकि ये वाला एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है। तो लो होगा अगेन जीरो, हाई होगा अगेन सिक्स, मिड आ जाएगा थ्री, मिड थ्री आ गया। अब हम चेक करते हैं क्या लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो हाँ लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। क्या माइनस फाइव इस रेंज में लाई करता है, तो हम देखेंगे माइनस फाइव इस रेंज में लाई नहीं करता, इसका मतलब लेफ्ट वाले पार्ट के अंदर तो होगा ही नहीं माइनस फाइव। तो राइट वाले पार्ट के अंदर चले आते हैं, तो हमारा जो लो होगा वो हो जाएगा मिड प्लस वन, तो लो हो जाएगा three plus one which is four. अब फोर से लेकर सिक्स तक के बीच में ढूंढने का ट्राई करते हैं, तो मिड आएगा four plus six by two which is five. अब फाइव के लिए चेक करेंगे क्या फाइव वाला ये वाला एलिमेंट ही इसके बराबर है, तो ये वाला एलिमेंट बराबर नहीं है। हम चेक करेंगे लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो देखेंगे लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, तो इसका मतलब राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है। अब राइट वाला पार्ट सॉर्टेड है तो हम चेक करेंगे ये वाली जो की है ये इस रेंज में लाई करती है, तो हम देखेंगे ये वाली की इस रेंज में लाई नहीं करती है, इसका मतलब जो हाई होगा वो हो जाएगा मिड माइनस वन, ठीक है। तो हाई हो जाएगा मिड माइनस वन, मिड था आपका फाइव, मिड माइनस वन हो जाएगा फोर, तो लो भी फोर है हाई भी फोर है। अब हम इसका मिड निकालेंगे तो वो भी फोर आएगा। और अब चेक करेंगे क्या मिडल एलिमेंट के बराबर ही है ये, तो सिक्सटी है, ये माइनस फाइव है तो बराबर नहीं है। तो अब हम आ, यहाँ पर आएंगे, if A of low is less than A of mid. अब देख लो आप सब कुछ लो भी यही है, हाई भी यही है और मिड भी यही है। तो अब यहाँ पर वो वाला कॉर्नर केस आ गया, तो कॉर्नर केस ठीक से काम करना जरूरी होता है। तो हम चेक करेंगे क्या A of low is less than A of mid, तो ए ऑफ लो भी आपका सिक्सटी है, ए ऑफ मिड भी आपका सिक्सटी आ रहा है, तो A of low is not less than A of mid, right, क्योंकि sixty is not less than sixty. तो आप एल्स वाली कंडीशन में आ जाओगे, एल्स वाली कंडीशन में आओगे, आप चेक करोगे if key is greater than A of mid, तो माइनस फाइव क्या सिक्सटी से बड़ा और माइनस फाइव क्या सिक्सटी से छोटा है बराबर है, तो हम देखेंगे एक कंडीशन यहाँ पे फेल हो रही है, राइट, ये वाली कंडीशन यहाँ पर फेल हो रही है, minus five is not greater than sixty. तो आप एल्स में आ जाओगे और एल्स में आओगे तो हाई हो जाएगा आपका मिड माइनस वन, तो हाई हो जाएगा आपका मिड माइनस वन, मिड था आपका फोर और ये हो जाएगा फोर से थ्री। अब आप देख रहे हो आप इस वाले वाइल लूप में आओगे और देखोगे low is less than equal to high, तो ऐसा नहीं है। आप देख रहे हो अब low actually greater than high हो चुका है। तो जैसे ही ये वाला लूप से आप बाहर निकलोगे, इसके बाद यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो जैसे इस वाले लूप से बाहर निकलोगे आप लिख दोगे रिटर्न माइनस वन, ठीक है, और यहाँ पर आपका फंक्शन बंद हो जाएगा। तो ये फंक्शन यहाँ से लेकर यहाँ तक बंद हो रहा है। ये वाले रिटर्न माइनस वन मैंने वाइल लूप के खत्म होने के बाद लिखा है, मतलब अगर यहाँ से रिटर्न नहीं कर पाए आप तो इसका मतलब आप पूरे के पूरे इटरेशन में कहीं रिटर्न नहीं कर पाओगे, इसका मतलब एलिमेंट कहीं प्रेजेंट नहीं है। तो फाइनली आप इस वाइल लूप से बाहर निकलो और माइनस वन रिटर्न कर दो, बोल दो कि ये वाला एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। तो ये था यार वो वाला क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को भी दिखा होगा, ठीक है। इसको ठीक से समझ लेना, इसको ठीक से अपने दिमाग में बिठा लेना, क्योंकि काफी बार हो सकता है आपसे पूछा जाए इंटरव्यूज के अंदर, ठीक है। तो इसी के साथ ये वाली वीडियो यहाँ पर खत्म करते हैं। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो जाकर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।